आप भी इस बार Bihar polytechnic 2024 का ऑनलाइन फॉर्म भरने वाले हैं तो आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जो भी छात्र छात्राएं इस बार Bihar polytechnic 2024 का ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उनके लिए एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। एक न्यू नोटिस बीसीसी बोर्ड के ऑफिशियल साइट पर जारी किया गया है। इस वीडियो में आपको हम पूरा डिटेल में बताएंगे कि आखिर न्यू नोटिस में क्या बताया गया है और ऑनलाइन फॉर्म है वो कब से भरना शुरू हो जाएगा। तो इस वीडियो में आपको हम पूरा डिटेल में बताने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। और साथ ही अगर आप Bihar polytechnic के साथ साथ बिहार आईटीआई का भी फॉर्म भरने वाले हैं तो भी आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आईटीआई को लेकर भी एक अपडेट मैं बताने जा रहा हूं, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। और साथ ही वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की हो तो फटाफट से कर लीजिएगा और चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपको पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं कि ऑनलाइन फॉर्म कब से भरा जाएगा और साथ ही क्या नोटिस में बताया गया है, किसके लिए नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले नोटिस देखने के लिए करना क्या होगा, अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना होगा। क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर सर्च करना है बीसीईसी, जो कि आपको स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। ऐसे ही अगर आप सर्च करेंगे तो आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो बीसीईसी का जो ऑफिशियल साइट है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये Bihar polytechnic का जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती है उस बोर्ड का जो ऑफिशियल जो साइट है वो यही है। इस पर आपको क्या करना है, एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ देर के बाद इस तरह खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Bihar polytechnic जो ऑफिशियल साइट है जो यहाँ पर खुलकर आ चुका है और इसमें आपको हम बताएंगे कि आखिर नोटिस क्या जारी किया गया है। फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पूरा साइट देखने को मिल रहा है और यहाँ पर राइट साइड में आपको एक यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर देख सकते हैं important notice regarding fillup online application form. जानते हैं इस नोटिस में क्या बताया गया है, चलिए आपको इस पर क्लिक करके बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने पूरा नोटिस खुलकर आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, यानी बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा का जो ऑफिशियल बोर्ड है वो यही है, B C C Bihar dot G O V dot in. यहाँ पर देख सकते हैं नोटिस में बताया गया औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा 2024, यानी ये नोटिस जो जारी किया गया है वो जारी किया गया है आईटीआई वालों के लिए। यानी जो भी छात्र छात्राएं बिहार आईटीआई का फॉर्म भरना चाहते हैं, एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं, उनके लिए ये नोटिस जारी किया गया है। चलिए आपको हम बता देते हैं कि इसमें डेट क्या क्या रखा गया है, कब से कब तक ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा और एग्जाम डेट कब है, और इसके बाद बताएंगे कि आपको Bihar polytechnic का फॉर्म कब आने वाला है। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जो भी छात्र छात्राएं Bihar polytechnic का फॉर्म भरने वाले हैं वो बिहार आईटीआई का भी अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप लोग ध्यानपूर्वक देखिए। जो भी छात्र छात्राएं बिहार आईटीआई का फॉर्म भरना चाहते हैं यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग जो डेट है वो सात चार दो हज़ार चौबीस से है, मतलब जो भी छात्र छात्राएं बिहार आईटीआई का फॉर्म भरेंगे उनका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है जो ऑनलाइन जो शुरू हो जाएगा वो सात चार दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो जाएगा। और जो इसका रजिस्ट्रेशन का अंतिम डेट है वो है पाँच पाँच दो हज़ार चौबीस, मतलब पूरा एक महीने का समय दिया गया है ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए। और वहीं बात करें तो एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड की, तो एडमिट कार्ड आपको 28 तारीख को जारी किया जाएगा, अट्ठाईस पाँच दो हज़ार चौबीस को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा आईटीआई एंट्रेंस एग्ज़ाम का। और वहीं एग्जामिनेशन डेट की बात की जाए तो नौ छः दो हज़ार चौबीस को, मतलब नौ छः दो हज़ार चौबीस को ये एग्ज़ाम हो जाएगा बिहार आईटीआई का। अब बात कर लेते हैं कि आखिर polytechnic का क्या अपडेट है, तो आपको बता दें बिहार आईटीआई का नोटिस आ चुका है, तो उम्मीद है कि बहुत ही जल्द Bihar polytechnic का भी नोटिस आ जाएगा, क्योंकि हर साल होता है कि पहले बिहार आईटीआई का फॉर्म आता है, इसके बाद Bihar polytechnic का भी फॉर्म आ जाता है। तो जो भी छात्र छात्राएं बेसब्री के साथ इंतज़ार कर रहे थे Bihar polytechnic का, तो उनका भी बहुत ही जल्द इंतज़ार समाप्त होने वाला है, क्योंकि बिहार आईटीआई का नोटिस आ चुका है। ऑनलाइन फॉर्म जो सात तारीख से भरना शुरू हो चुका है और polytechnic का भी नोटिस बहुत ही जल्द आने वाला है। इसलिए आप लोग ज़्यादा इंतज़ार आप नहीं करेंगे, आप लोग तैयारी करना शुरू कर दीजिए अगर अभी तक शुरू नहीं किए हैं, क्योंकि फॉर्म बहुत ही जल्द आ जाएगा और इसी तरीके से आपको एग्ज़ाम डेट भी देखने को मिल जाएगा। मतलब नौ छः दो हज़ार चौबीस का आईटीआई का एग्ज़ाम है, तो हो सकता है इसके दस दिन बाद आपको Bihar polytechnic का भी एग्ज़ाम डेट देखने को मिल जाएगा। और वहीं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट है तो आपको बता दें कि आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट भी बहुत ही जल्द शुरू हो जाएगा और बहुत ही जल्द आपको Bihar polytechnic entrance exam का नोटिस आ जाएगा। इसीलिए आप लोग अगर अभी तक तैयारी नहीं शुरू की है तो फटाफट से करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि नोटिस बहुत ही जल्द आने वाला है। और साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही अपडेट आए Bihar polytechnic को लेकर, चाहे किसी भी तरीके का अपडेट, तो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।